अगले साल यानी कि 2024 में हमारे देश में लोकसभा के चुनाव होना है और उसकी तैयारी शुरू हो चुकी है। एक तरफ आप देखेंगे एनडीए, जिसमें भारतीय जनता पार्टी मुख्य दल है, उसके सहयोगी दलों को मिलाकर एनडीए कहते हैं, जिसका पूरा नाम क्या है? नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। और दूसरी तरफ आप देखेंगे एक नया गठबंधन बना है जिसका नाम रखा गया है इंडिया, और जिसमें आप देखते हैं कि कांग्रेस मुख्य विपक्षी दल शामिल है, उसके सहयोगी दलों को मिलाकर इंडिया नाम दिया गया है। और इंडिया का पूरा नाम है Indian National Development Inclusive Alliance. और अब 2024 में इन दोनों के बीच टक्कर होगी और क्या रिजल्ट रहते हैं, कितना सफल रहता है ये गठबंधन, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन इससे पहले यानी कि देश के आजाद होने के बाद जो गठबंधन बने हैं वो कितने कारगर रहे हैं, कितने सफल रहे हैं, उन पर हम लोग बात करते हैं। और गठबंधन की राजनीति पहले भी होती रही है, ऐसा नहीं है कि कोई नई राजनीति है। कांग्रेस को हराने के लिए आप देखिए भारतीय जनता पार्टी ने भी इस तरह के गठबंधन किए हैं, उनका ही इतिहास देखने की बात हो रही है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि लोकसभा में लोकसभा के पांच साल बाद चुनाव होते हैं। 2019 में लोकसभा के चुनाव हुए थे और भारतीय जनता पार्टी बीजेपी को भारी बहुमत मिला था और टोटल 543 सीटें हैं लोकसभा में, और उसमें से आप देखेंगे 303 सीटें आई बीजेपी के पास और उसने केंद्र में सरकार बनाई, क्योंकि लोकसभा में जिसके पास बहुमत होता है उसी की केंद्र में सत्ता होती है और बहुमत के लिए 272 लोकसभा सदस्य जरूरी होता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और लोकसभा का अगर आपको चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और लोकसभा के सदस्यों का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और लोकसभा के चुनाव कौन करवाता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे हमारे, ये आप लोगों को याद रखना है। लेकिन अभी तक जितने भी गठबंधन बने हैं उन गठबंधनों की पूरी पांच साल तक सरकार तीन बार चली है। एक बार आप देखते हैं कि 1999 में जो गठबंधन हुआ था और उसमें आप देखते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बने थे, उन्होंने पूरे पांच साल तक सरकार चलाई थी। फिर 2004 में और 2009 में आप देखते हैं कि कांग्रेस का गठबंधन बना था और मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने थे, उनकी सरकार भी पूरे पांच साल का कार्यकाल पूरा कर सकी थी। इसके अलावा जितने भी आप देखते हैं कि गठबंधन बने हैं, बीच में ही सरकार टूट गई, गिर गई, ये देखने को मिला है।
सबसे पहले चलते हैं 15 अगस्त 1947 के बाद, क्योंकि 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी, हम लोग आज़ाद हुए थे। और 1947 में भारत के आज़ाद होने के बाद जब देश में पहली अंतरिम सरकार बनी तो उस वक्त जवाहरलाल नेहरू ने अपनी कैबिनेट में श्यामा प्रसाद मुखर्जी को भी मंत्री बनाया था। लेकिन मुखर्जी नेहरू और पाकिस्तान के पहले पीएम लियाकत अली खान खान के बीच समझौते को लेकर नाराज हो गए थे। उन्होंने साल 1950 में, यानी कि आप देखिए 19 अप्रैल को इस समझौते को मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति करार देते हुए केंद्रीय उद्योग मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। किसने? श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने। और नेहरू से इनकी विचारधारा भी मिलती नहीं थी, कई मुद्दों को लेकर आप देखेंगे कि इनमें मतभेद भी था। इस्तीफे के बाद श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने नई राजनीतिक पार्टी बनाने का बीड़ा उठाया और केंद्रीय उद्योग मंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद श्यामा प्रसाद मुखर्जी गुरु गोलवलकर से मिले और वह उस वक्त आरएसएस के सर संचालक थे। कौन? गुरु गोलवलकर। और आरएसएस की बात करें तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की बात हो रही है और आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी का इसे सहयोगी माना जाता है। क्या माना जाता है? सहयोगी संगठन माना जाता है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। और हिंदू राष्ट्र हिंदुत्व की बात करता है। 27 सितंबर 1925 में इसकी स्थापना हुई थी। नागपुर में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। केशव बलिराम हेडगेवार आरएसएस के फाउंडर थे। तो उनके साथ मिलकर ही श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने जनसंघ की गठन की रणनीति बनाई। इसके बाद मुखर्जी, प्रोफेसर बलराम माधोक और दीनदयाल उपाध्याय, इन तीनों ने एक साथ मिलकर 21 अक्टूबर 1951 को दिल्ली में भारतीय जनसंघ की स्थापना की थी। और जनसंघ को ही बीजेपी की पित्त पार्टी भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। जनसंघ 21 अक्टूबर 1951 में पैदा होती है और 25 साल बाद इसी पार्टी का विलय जनता पार्टी में हो गया। हालांकि बाद में जनता पार्टी में भी टूट का कारण भी यही जनसंघ बना और जनता पार्टी में टूट के बाद इसी पार्टी में शामिल जनसंघ के नेताओं ने 80 के दशक में 1980 में भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी, उसी समय की बात हो रही है। अटल बिहारी वाजपेयी पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष थे उसके की शुरुआत में एक नई पार्टी की स्थापना की गई और उसका नाम रखा गया है भारतीय जनता पार्टी। यहाँ कांग्रेस के बारे में भी बता देता हूँ। कांग्रेस बहुत पुराना राजनीतिक दल है। 28 दिसंबर 1885 में देश की आज़ादी के लिए एक संगठन के रूप में इसकी स्थापना हुई थी और इसके पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे, एक अंग्रेज थे। अगर हम लोग बात करें जनसंघ की, पहले आम चुनाव में जनसंघ को सिर्फ 3 सीटें मिली थी। मुखर्जी ने कांग्रेस से अलग होकर अपनी पार्टी तो बना ली, लेकिन यह पार्टी अपने पहले आम चुनाव में कांग्रेस को कुछ खास नुकसान नहीं पहुंचा पाई। दरअसल उन्नीस सौ बावन में जो पहले आम चुनाव हुए थे उसमें जनसंघ सिर्फ 3 सीटें जीतने में कामयाब हो पाई थी, जिसमें एक सीट खुद श्यामा प्रसाद मुखर्जी की थी।
और श्यामा प्रसाद मुखर्जी संसद में अक्सर ही नेहरू की कश्मीर नीतियों का विरोध करते थे। उन्होंने कांग्रेस के विरोध में छोटी छोटी पार्टियों को साथ लाने की पहल की और नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट नाम से गठबंधन बनाया। और आप देखेंगे कि इस गठबंधन में लोकसभा के 32 और राज्यसभा के 10 सांसद शामिल थे। हालाँकि नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट को विपक्षी पार्टी की मान्यता नहीं मिल पाई थी, क्योंकि 10 परसेंट सीटें चाहिए होती हैं अगर आप देखें विपक्ष के नेता की मान्यता चाहिए हो आपको तो। केंद्र में बनी पहली गठबंधन सरकार की कहानी। तो आप सभी जानते हैं कि 1975 से 77 के बीच राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया। अनुच्छेद तीन सौ बावन आप लोग पढ़ते हैं ना, उसी की बात हो रही है, इंदिरा गांधी के समय की बात हो रही है। तो गठबंधन सरकार के इतिहास को देखें तो इसकी शुरुआत 1977 में जनता पार्टी की सरकार से हुई। दरअसल देश में इमरजेंसी खत्म होने के बाद साल 1977 में पहली बार आम चुनाव होते हैं लोकसभा के, और उस वक्त इंदिरा सरकार में इमरजेंसी लगाए जाने की वजह से जनता गुस्से में थी और जिसका सीधा असर आम चुनाव के परिणाम पर पड़ा। कांग्रेस साल 1977 की लोकसभा चुनाव हार गई थी, इंदिरा गांधी भी अपनी सीट हार गई थी। और आप देखते हैं कि पहली बार चुनाव से पहले तेरह दलों ने जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में जनता पार्टी का गठन किया था। हालाँकि इस गठबंधन में दो साल में ही दरार पड़ने लगी थी और दरअसल चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री बनना चाहते थे और जिसे देखते हुए मोरारजी देसाई ने साल उन्नीस सौ उन्यासी में पीएम पद से इस्तीफा दे दिया था और इसके बाद देसाई के बाद चौधरी चरण सिंह भारत के प्रधानमंत्री बने। हालाँकि वह इस पद पर छह महीने भी नहीं, नहीं रह सके थे। उसके बाद आप देखेंगे 1980 में जनता पार्टी की सरकार गिर जाती है और इसी साल लोकसभा चुनाव होते हैं, यानी कि ये गठबंधन की सरकार पूरा पांच साल का कार्यकाल भी पूरा नहीं कर पाई थी। चुनाव से पहले जनता पार्टी ने जगजीवन राम को पीएम उम्मीदवार बनाया, लेकिन इस चुनाव में जनता पार्टी को सिर्फ 31 सीटें ही मिल पाई थी, क्योंकि उस समय आप देखिए इंदिरा गांधी एक ताकतवर लीडर थी और इसी तरह से आप देख रहे हैं कि अभी भी प्रधानमंत्री वैसे ही ताकतवर लीडर छवि वाले लीडर हैं। इसीलिए आप देखें ऐसा कहा जा रहा है कि विपक्ष का कोई भी एक नेता तय ना हो, मुद्दों के आधार पर चुनाव लड़ा जाए, ना कि चेहरे के आधार पर। और इस लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने एक बार फिर 350 सीटें अपने नाम कर ली थी। और केंद्र में कब तक बन, कब कब बनी गठबंधन की सरकार? तो सबसे पहले आप देखिए जनता पार्टी की सरकार बनती है उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्यासी के बीच, मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बनते हैं। जनता पार्टी सेकुलर उन्नीस सौ उन्यासी से अस्सी के बीच चरण सिंह प्रधानमंत्री बनते हैं। राष्ट्रीय मोर्चा उन्नीस सौ नवासी से नब्बे बीपी सिंह इसके प्रधानमंत्री बनते हैं। जनता दल सोशलिस्ट ये उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे की बात हो रही, चंद्रशेखर प्रधानमंत्री बनते हैं। संयुक्त मोर्चा उन्नीस सौ छियानवे संतानवे एच डी देवगौड़ा इसके प्रधानमंत्री बनते हैं। संयुक्त मोर्चा उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे ए इंद्र कुमार गुजराल इसके प्रधानमंत्री बनते हैं। देखिए छोटा छोटा इनका कार्यकाल है। भाजपा नेतृत्व वाला गठबंधन वाजपेयी का उन्नीस सौ अंठानवे से निन्यानवे अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बनते हैं। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन ए वाजपेयी ये उन्नीस सौ निन्यानवे से 2004 पूरा पांच साल का कार्यकाल इसने पूरा कर पाया था। अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे उस समय।
फिर आप देखिए संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन 2004 से 2009 मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बनते हैं और संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन 2009 से 2014, इसमें आप देखिए मनमोहन सिंह ही प्रधानमंत्री थे, पूरा कार्यकाल उन्होंने भी खत्म कर पाए थे अपना। एनडीए 2014 से 2019 तक और 2019 से अभी तक एनडीए ही है और नरेंद्र मोदी आप देखते हैं प्रधानमंत्री बने हुए हैं। गठबंधन की सरकार में अस्थिरता की बात करें तो साल 1980 से उन्नीस सौ नवासी देश में कांग्रेस पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में रही, लेकिन साल उन्नीस सौ नवासी में संयुक्त मोर्चा की सरकार बनी और बीपी सिंह प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री पद का शपथ ग्रहण किया, लेकिन पीएम पद संभालने के 11 महीने बाद बीजेपी ने इस गठबंधन से समर्थन वापस ले लिया था और बीपी सिंह की सरकार इसलिए गिर गई थी। और आप देखिए जिसके पास बहुमत ना हो और आप देखिए कि जो सहयोगी दल हो उनकी इच्छा पूरी ना हो रही है, उनका स्वार्थ पूरा ना हो रहा हो, वो जो चाहते हैं वो पूरा ना हो रहा हो, तो वो अपना क्या करते हैं, समर्थन वापस ले लेते हैं और सरकार गिर जाती है। जिसके बाद आप देखिए 10 नवंबर उन्नीस सौ नब्बे में कांग्रेस ने इस गठबंधन को समर्थन दिया, चंद्रशेखर सिंह प्रधानमंत्री बने। चंद्रशेखर सिंह 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे तक ही प्रधानमंत्री पर रहे, पद पर रह सके। इसके बाद पीवी नरसिम्हा राव की अगुवाई वाली सरकार बनी, उन्होंने अपना पांच साल का कार्यकाल पूरा किया और साल उन्नीस सौ छियानवे में बना यूनाइटेड फ्रंट। और साल उन्नीस सौ छियानवे में लोकसभा चुनाव हुए, परिणाम आया तो किसी भी एक पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला और उस वक्त बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनी। अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बने, लेकिन उन्होंने सिर्फ तेरह दिन में दिनों में ही इस्तीफा देना पड़ा था, वो भी बहुमत नहीं जुटा पाए थे। उन्नीस सौ छियानवे में आम चुनाव में जनता दल को छियालीस सीटें मिली और जिसके बाद कई पार्टियां एक साथ मिले और यूनाइटेड फ्रंट नाम से एक गठबंधन बना। इस गठबंधन को कांग्रेस का भी समर्थन मिला और जिसके बाद एच डी देवगौड़ा प्रधानमंत्री बने। हालांकि दस महीने के बाद ही अपना समर्थन वापस ले लिया और देवगौड़ा की सरकार गिर गई। तो यहां भी पूरा कार्यकाल पूरा नहीं हो पाया। जिसके बाद जनता दल के नेता इंद्र कुमार गुजराल जन, जनता कांग्रेस के समर्थन से प्रधानमंत्री बने, लेकिन वो भी एक साल का भी कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया, उनकी भी सरकार गिर गई। और जब गठबंधन की सरकार ने कार्यकाल पूरा किया तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुए आम चुनाव में से पहले भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई में नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी कि एनडीए बनाया गया और गठबंधन की शुरुआत में इसमें तेरह पार्टियां शामिल थी। साल उन्नीस सौ अंठानवे में हुए लोकसभा चुनाव में एनडीए ने दो सौ अंठावन सीटों पर जीत दर्ज की और अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बने। हालांकि ये सरकार भी पांच साल का कार्यकाल नहीं खत्म कर पाई और दरअसल अटल बिहारी वाजपेयी के पीएम पद संभालने के तेरह महीने के बाद ही जयललिता के अन्ना द्रमुक ने एनडीए से अपना समर्थन वापस ले लिया और ये सरकार गिर गई। फिर उन, आप देखेंगे उन्नीस सौ निन्यानवे में आप चुनाव होते हैं और जिसमें एनडीए के साथ चौबीस पार्टियां शामिल थी और फिर आप देखिए फिर एनडीए की सरकार बनती है, उन्हें बहुमत मिलता है। इस बार फिर अटल बिहारी वाजपेयी पीएम पद का शपथ लेते हैं और यह भारत की पहली गठबंधन सरकार थी जिसने पांच साल का कार्यकाल पूरा कर पाया था।
फिर आप देखते हैं कि एनडीए के मुकाबले कांग्रेस का यूपीए आता है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस साल 2004 में हुए लोकसभा चुनाव से पहले बनाया गया था और जिसकी अगुवाई कांग्रेस कर रही थी। 2004 के आम चुनाव में यूपीए ने 222 सीटें अपने नाम की थी। उस वक्त समाजवादी पार्टी, लेफ्ट पार्टियों ने भी यूपी को, यूपीए को बाहर से समर्थन दिया था। हालाँकि आप देखते हैं कि साल 2008 में लेफ्ट पार्टियों ने अपने समर्थन वापस ले लिया। उस वक्त समाजवादी पार्टी ने इस सरकार को गिरने से बचाया था। और इसके बाद साल 2009 में एनडीए बनाम यूपीए का चुनाव हुआ। दो गठबंधन पार्टियाँ एक दूसरे के सामने आई और उस वक्त तक देश की लगभग सभी पार्टियाँ दो खेमों खेमों यूपीए और एनडीए में बढ़ चुकी थी। और उस, उस समय उस समय चुनाव में यूपीए की जीत हुई। यूपीए की दोनों सरकारों में मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने थे। और आप देखते हैं कि फिर 2014 में चुनाव होता है एनडीए यूपीए के बीच, लेकिन यूपीए इस समय कमजोर था 2014 में। और आप देखते हैं भारतीय जनता पार्टी की हवा थी तो उसे दो सौ बयासी सीटें अकेले मिली थी भाजपा को। और प्रधानमंत्री मोदी के रूप में कौन बना था? मोदी साहब प्रधानमंत्री बने थे। दो सौ बहत्तर बहुमत के लिए चाहिए। 2019 के आम चुनाव में एनडीए को लगभग दो तिहाई बहुमत मिले। इसमें से सिर्फ बीजेपी को आप देखें 543 में से 303 सीटें मिली थी। और फिर से आप देखते हैं प्रधानमंत्री की शपथ किसने ली थी? मोदी साहब ने। अब आप देखिए 2024 में क्या होता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा और देखने लायक भी वक्त होगा। तो ये कहानी है गठबंधन की राजनीति। और भी किसी टॉपिक के बारे में जानने की दिलचस्पी हुआ करें तो नाम आप लोग बता सकते हैं नीचे, ठीक है।